Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे group three warm temperate mid latitude climate के बारे में। जी हाँ, पिछले दो वीडियोस में हमने ग्रुप ए के बारे में, ग्रुप बी के बारे में पढ़ लिया। मैंने आपको कॉपेंस स्कीम ऑफ क्लासिफिकेशन जो है उसके बारे में एक रफ आइडिया स्टार्टिंग में ही दे दिया था। अब हम डिटेल में पढ़ते जा रहे हैं सारे ग्रुप्स को। तो अब हमारे पास जो group c है, तो अगर आप यहाँ टेबल में देखोगे, देखो कुछ कंफ्यूजन हो सकता है, तो यहाँ पे आपको तीन ही क्लासिफिकेशन दिए हैं, ठीक है। बुक में देखोगे तो बुक में आपको थ्योरी में चार क्लासिफिकेशन दिए हैं। तो जो भी समस्याएं हैं, सारी समस्याओं का समाधान कहां मिलेगा? यहां मिलेगा, ठीक है। तो हम अच्छे से क्या करते हैं, सारे टॉपिक्स को समझ लेंगे, क्लियरिटी मिल जाएगी आपको, एक आइडिया लग जाएगा कि अच्छा group c में किस किस तरह के क्लाइमेटिक रीजन्स आते हैं। चलो पोस्टमार्टम स्टार्ट करते हैं हम। तो सबसे पहले क्या है, warm temperate mid latitude climate. अब आपको एक क्लैरिटी मिल गई होगी, मैंने आपको ग्रुप ए जब समझाया था तो बताया था कि हाँ ये ट्रॉपिकल Climate जो 23 डिग्री से 23 डिग्री ऊपर नीचे नॉर्थ साउथ उसके बीच का हो गया, ट्रॉपिकल ह्यूमिड Climate में आ जाएगा। ड्राई Climate की मतलब कोई सीमा नहीं है, सब जगह है वो, ठीक है। हायर लैटिट्यूड्स में भी, लोअर लैटिट्यूड्स में भी, मिडिल लैटिट्यूड्स में भी। लोअर में ना कहते हुए मिडिल में कहेंगे और सब ट्रॉपिकल में कहेंगे प्रिसाइज, ठीक है। अब अगर हम वार्म टेम्परेट की बात करें तो ये मिडिल लैटिट्यूड्स के हैं स्पेसिफिकली। थोड़ी सी कैरेक्टरिस्टिक ध्यान करो जरा, हमने पढ़ी थी, ठीक है। तो ए में तो हमने देख लिया था कि ट्रॉपिकल कह सकते हैं कि क्या है ये जो था तो ट्रॉपिकल ह्यूमिड Climate था, ठीक है, ट्रॉपिक्स के बीच में था। बी ड्राई कहीं भी जा सकता है। सी की अगर हम बात करें तो सी जो था आ, ये जो आप देखते हो ना क्लाइमेटिक कंडीशन, ये आपको कहां मिडिल लैटिट्यूड्स में देखने को मिलती है, मतलब 30 डिग्री से 50 डिग्री नॉर्थ वाइस वर्सा। इधर सेम साउथ में लेते चलना है, ऐसा नहीं है कि साउथ के साथ में किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन है, ठीक है, वो भी एक इंटीग्रल पार्ट है अर्थ का, लेकिन वो रेफरेंस के लिए अब क्योंकि क्या है सब कुछ नॉर्थ वालों ने लिख दिया तो इसके लिए उसको पढ़ इधर नॉर्थ नॉर्थ के पर्सपेक्टिव से लेते हैं हम, ठीक है। जैसा नॉर्थ में पढ़ाते हैं हम वैसा ही साउथ में भी चलता है, इस चीज को ध्यान रखना। अब नॉर्थ में अगर आप देखोगे तो जो मिड लैटिट्यूड्स आ जाएंगे थर्टी डिग्री से फिफ्टी डिग्री के बीच में, वहां पे आपको क्या मिलता है, वहां पे आपको वार्म टेम्परेट वाला ग्रुप मिलेगा, ठीक है। तो सी फॉर वार्म टेम्परेट है, यहाँ पे सी फॉर वार्म टेम्परेट है। अब वार्म टेम्परेट की कैरेक्टरिस्टिक क्या थी कि यहां टेम्परेचर जो रहेगा कोल्डेस्ट मंथ में, मतलब विंटर्स की बात, यहां पे भी विंटर्स की बात की जा रही है कि विंटर में टेम्परेचर जो ट्रॉपिकल ह्यूमिड Climate था तो एट मैक्स 18 डिग्री सेल्सियस जाएगा, 18 से ऊपर ही रहना चाहिए, ठीक है। तो इस कारण से क्या है वो पूरा का पूरा ए क्लासीफाई कर दिया कॉपेंस अंकल ने, ठीक है। उसे हम क्या कहते हैं, ट्रॉपिकल ह्यूमिड Climate कहते हैं। अब अगर सी की बात करें तो सी में उन्होंने क्या टेम्परेचर की कैरेक्टरिस्टिक कितनी रखी है, तीन डिग्री सेल्सियस से 18 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। मतलब जो कोल्डेस्ट मंथ रहेंगे, मतलब विंटर की बात है, तो विंटर में 18 से नीचे रहना चाहिए टेम्परेचर, और क्या रहना चाहिए, 3 डिग्री सेल्सियस से ऊपर रहना चाहिए, इस बीच में रहना चाहिए, तो वो वार्म टेम्परेट कहलाएगा, ठीक है। वो वार्म टेम्परेट, टेम्परेट रीजन में चले गए आप, ठीक है, मिड लैटिट्यूड्स मतलब आप सब ट्रॉपिकल क्रॉस करके टेम्परेट रीजन में जा रहे हो 30 से 50 तक, लेकिन क्या रह रहा है यहाँ पे, यहाँ पे वार्म रहेगा टेम्परेचर, तो वार्म टेम्परेट ऐसे कहा जा रहा है उसे। वार्म टेम्परेट समझ में आ गया आपको? चलो, तो ये टेम्परेचर के हिसाब से क्लासिफिकेशन है ए सी डी ई। बी जो था तो वो प्रेसिपिटेशन के हिसाब से था। अब आगे बढ़ते हैं, तो warm temperate mid latitude climate extend from 30 to 50 degree of latitude mainly on the eastern and western margin of the continents. Eastern और वेस्टर्न मार्जिन पे आपको देखने को मिलेगा। सेंटर में क्या देखने को मिलेगा तो, तो हमने अभी पिछले वीडियो में क्या पढ़ा कि सेंटर जो पार्ट रहेगा, मिडिल पार्ट जो रहेगा, तो वहां पे आपको डेजर्ट देखने को मिल जाएंगे मिडिल लैटिट्यूड्स में। ध्यान आया कुछ? बी डब्ल्यू के बी एस के, अब मैं ऐसे कोडवर्ड में बात करूंगा तब आपको क्लियर होगा। ध्यान आ रहा है कुछ? मैं बताया था कि मिड लैटिट्यूड्स गोबी डेजर्ट वगैरह, तो मिडिल लैटिट्यूड्स में क्या हो रहा है, जो सेंट्रल पार्ट रहता है कॉन्टिनेंट का, वहां पे आपको वहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा, ड्राई क्लाइमेट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वहां पे ड्राई डेजर्ट क्लाइमेट हो सकता है, ड्राई एरिड क्लाइमेट हो सकता है, ड्राई सेमी एरिड क्लाइमेट हो सकता है। कनेक्ट कर पा रहे हो? तो ईस्टर्न और वेस्टर्न पार्ट जो रहेगा, ठीक है, कॉन्टिनेंट्स का ईस्टर्न और वेस्टर्न मार्जिन जो रहेगी कॉन्टिनेंट की, वहां पर क्या देखने को मिलेगा आपको, वहां पर आपको वार्म टेम्परेट देखने को मिलेगा। अच्छा बताएं, जैसे कॉम्पिटिटिव की तैयारी भी कर रहे हैं कुछ स्टूडेंट्स, कुछ 11th में भी, इसका एक चार्ट होता है। जब आपको कंसेप्ट सारे पता होते हैं ना, तो ऐसे चुटकी बजा के वो चार्ट में क्या होता है कि एक चार्ट बनाते हैं ऐसा, ठीक है, उसमें क्या करते हैं, अलग अलग डब्बे बना देते हैं, वो डब्बे बना के फिर कॉन्टिनेंट के हिसाब से बताते हैं। एक वो भी टेक्निक है, लेकिन वो क्या है फिर उसमें आपकी थ्योरी छूट जाएगी, नहीं तो हम वो भी बता सकते थे आपको, ठीक। तो ये जैसे बताया जा रहा है ना कि eastern margin, western margin, centre, तो हर कॉन्टिनेंट को उस पर्सपेक्टिव से समझते चलना। सेंटर में आपको क्या देखने को मिलेगा मिड लैटिट्यूड्स में, बी एस के बी डब्ल्यू के, मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे, mid latitude arid, mid latitude semi arid climate देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहां लेकिन ईस्टर्न वेस्टर्न मार्जिन पे क्या देखने को मिल जाएगा आपको, वार्म टेम्परेट देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि देखो सेंटर तक क्या है वो वेस्टर्लीज ईस्टर्लीज जो है, आप खास करके यहां जैसे अगर आप देखोगे तो क्या होता है, वेस्टर्लीज जारी होती है मिड लैटिट्यूड्स में, वेस्टर्लीज सेंटर तक पहुंच नहीं जा पाती है। तो ईस्टर्न और वेस्टर्न मार्जिन पे, वेस्टर्न मार्जिन पे चलो वेस्टर्लीज पहुंच गई, ठीक है, ईस्टर्न मार्जिन पे क्या है, ओशन करंट जो रहते हैं वो इन्फ्लुएंस कर देते हैं, तो वार्म टेम्परेट वहां पे क्लाइमेट देखने को मिलता है आपको, ठीक। These climate generally have warm summers with mild winters. Warm summer होते हैं, माइल्ड विंटर्स होते हैं। अब एक चीज ध्यान रखना, ये जो छोटे छोटे लेटर्स हैं हमारे, डब्ल्यू हो गया, ए हो गया, एस हो गया। अच्छा हाँ, एक चीज और बता देता हूं, ये पॉइंट्स जो मैं बता रहा हूं देखो रैंडम है, आपको बुक्स में नहीं मिलेंगे, नोट करते चलना ताकि क्या रहे कल को जब रिवाइज करो तो आप ऐसे फिर ना सोचने लगाओ कि ये तीन लेटर कैसे हो गए, ए कहां से आ गया, बी कहां से आ गया, तो उसकी क्लैरिटी मैं बता रहा हूं। मैंने आपको क्या बताया था कि जो कैपिटल लेटर्स है वो तो ग्रुप को दर्शाते हैं, उसके बाद में जैसे आपने एफ, ठीक है, M W S small letter में लिख दें, जैसे हमने आपको, ये आपकी बुक में भी हो रही है वाली चीज, तो एफ हो गया, ठीक है। एफ के बाद में क्या ले लेते हैं हम, एम ले लेते हैं, स्मॉल लेटर में सब कुछ, डब्ल्यू ले लो, एस ले लो स्मॉल लेटर में। तो ये क्या दर्शा रहे हैं, ये एफ दर्शाता है no dry season, no dry season, ठीक है। एम क्या दर्शाता है, मानसून। डब्ल्यू क्या दर्शाता है, ड्राई विंटर्स। बोलोगे सर याद करना पड़ेगा, तो लॉजिक है ना, डब्ल्यू डब्ल्यू क्या होता है, एफ नहीं होता है, डब्ल्यू डब्ल्यू मतलब डब्ल्यू से यहाँ ड्राई विंटर हो गया, एस से क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे ड्राई समर्स हो जाएगा, एस से क्या हो जाएगा, ड्राई समर्स हो जाएंगे, ठीक। और एफ मतलब क्या है कि नो ड्राई सीजन, मतलब फुल रेनफॉल, ऐसे ध्यान रख लो, नो ड्राई सीजन होता है, ठीक है। तो अब यहां पे क्या बताया जा रहा है आपको, सी से तो समझ में आ गया, सी से क्या हो रहा है कि वार्म टेम्परेट रीजन है। वार्म टेम्परेट रीजन आपको कहां, मिड लैटिट्यूड्स में ईस्टर्न और वेस्टर्न मार्जिन्स पे कॉन्टिनेंट्स के देखने को मिल जाएगी, ईस्टर्न और वेस्टर्न मार्जिन्स पे कॉन्टिनेंट्स के देखने को मिल जाएंगी। ये ग्रीन शेड देख लो सारे, ठीक है। तो ये mid-latitude में आ गया, ये तो अब इसको भूल ही जाओ, ये वाला रीजन जो है तो ये क्या हो गया, ये तो चले गया ए में, ए के नाम से ये मिटा दे, ठीक है। तो ए के नाम से क्या ये वाला रीजन तो सही हो गया। अब आप इसको क्या है अपने खुद के चार्ट भी बना सकते हो रिवाइज के करने के लिए, class 11 के बच्चों जिनको दिक्कत जाती है, कॉम्पिटिटिव्स की जो तैयारी कर रहे हैं, आप भी अपने खुद के चार्ट्स बना सकते हो ऐसे, ताकि वो आसान रहे, ठीक है, उतना सिर ना लड़ना पड़े। सिर मैंने लड़ा लिया आपके लिए, मतलब मैं आपको अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन कर देता हूं, फिर आप जब रिवाइज करोगे तो ऐसे लेटर्स लिख के और लॉजिक लगा के, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में एमसीक्यू में बनते हैं ये क्वेश्चन, ठीक है। तो इक्वेटोरियल रीजन को तो हमने हटा दिया, मतलब ट्रॉपिकल रीजन को हमने हटा दिया। अब जरा देखो तो ये ईस्टर्न मार्जिन, ये वेस्टर्न मार्जिन पे दिख रहा है आपको, ग्रीन शेड जो दिखा रहा है वो ग्रीन शेड जो है वो वार्म टेम्परेट रीजन को दर्शा रहा है। इधर भी देख लो, ठीक है, इधर भी देख लो, ये इधर भी देख लो, यहाँ पे, यहाँ पे भी देख लो, फाइन, यहाँ पे भी देख लो। तो ये चीज आपको समझ में आना चाहिए कि कॉन्टिनेंट्स जो है, कॉन्टिनेंट्स के सेंट्रल पार्ट में तो अब क्या आ गया, ड्राई रीजन आ गया ये, ठीक है। और ये जो तीन चीजें हैं, ये तीन चीजें क्या दर्शाती है, ये तीन चीजें जो है मतलब, सी के जो तीन शेड दिख रहे हैं आपको, ये तीन शेड क्या दर्शा रहे हैं, वार्म टेम्परेट रीजन को ही दर्शा रहे हैं, जो कि ईस्टर्न और वेस्टर्न मार्जिन पे है। अब एक और डाउट होगा अभी आपके मन में, वो और क्लियर कर देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं हम। क्या है वो डाउट? वो डाउट ये है कि सर डब्ल्यू एफ, ठीक है, एस, ये तो समझ में आ रहा है कि ये ड्राई समर है, ये क्या है, नो ड्राई सीजन है, ये ड्राई विंटर है, लेकिन ये तीसरा लेटर कौन है? और ये <laughs> मतलब ए हो गया, यहाँ पे बी हो गया, यहाँ पे ए हो गया, कहीं कहीं पे सी भी मिल जाएगा आपको। तो ये तीसरा स्मॉल लेटर क्या दर्शाना चाह रहा है, तो ये नोट डाउन कर लो, ये शायद बुक में नहीं है। क्या कि A B C at third position, ठीक है, थर्ड पोजीशन पे अगर ए बी सी होते हैं ना तो वो सीवियरिटी को दर्शाते हैं। सीवियरिटी को क्या होता है, मतलब जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करें यहाँ पे, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल यहां बात करते हैं तो वार्म टेम्परेट और डब्ल्यू ए मतलब ड्राई विंटर्स, तो वार्म टेम्परेट मतलब वो क्लाइमेटिक सिचुएशन जहां पे क्या रहेगा, वार्म टेम्परेट रीजन है मिड लैटिट्यूड्स में, और वहां पे विंटर्स क्या होते हैं, ड्राई होते हैं ना, तो उस जगह में अगर ए लगा है उसके साथ तो मतलब क्या होता है कि उतना सीवियर विंटर्स ड्राई नहीं होते हैं, ठीक है, विंटर्स जो होते हैं सीवियरली ड्राई नहीं होते हैं। बी लग गया मतलब विंटर्स जो होते हैं बहुत भयंकर तरीके से सूखा रहता है विंटर्स में। सी मतलब क्या है, इंटेंसिटी बढ़ते चले जाती है। तो ए बी सी मतलब क्या है, वो मैग्नीट्यूड को दर्शाते हैं। सी मतलब ज्यादा मैग्नीट्यूड का वो वाला क्लाइमेटिक कंडीशन रहेगा। एबीसी समझ में आया? ठीक है, तो मैंने अब आपको समझाने वाली सारी चीजें समझा दी है। अब हम क्या करते हैं, अब हम थ्योरी पे कूदते हैं। तो जैसे आप यहां देखोगे तो इस हिसाब से क्या कर दिया, they are grouped into four types. Four types कौन कौन से हैं? Humid sub tropical that is dry in winter and hot in summer, ठीक है। मेडिटेरेनियन है, एक सीएस है, ये जो मेडिटेरेनियन ये क्या सबसे बढ़िया है। फिर क्या है ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल जो है, तो ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल में क्या है, no dry season and mild winters. तो अब जैसे अगर आप देखोगे ना तो humid sub tropical, humid sub tropical दोनों जगह हो गया, ठीक है। बोलोगे सब ट्रॉपिकल लिख दिया है सर, तो वो जो आपको मिडिल लैटिट्यूड्स कहा जा रहा है, तो मिडिल लैटिट्यूड्स में क्या होता है, अगर जैसे हम देखेंगे लोअर लैटिट्यूड्स कहा जा रहा है, लोअर लैटिट्यूड्स मतलब स्पेसिफिकली ट्रॉपिकल रीजन की बात कर रहे हैं आप। मिडिल लैटिट्यूड मतलब क्या है कि सब ट्रॉपिकल और सब सब ट्रॉपिकल के साथ साथ में टेम्परेट दोनों का मिक्सचर रहता है वो। तो 30 डिग्री से 50 डिग्री बोला जा रहा है ना, तो 30 डिग्री में आपका सब ट्रॉपिकल भी जाता है, 35 तक जाओगे तो। तो इस कारण से क्या कहा जाता है, उसे सब ट्रॉपिकल कहा जा रहा है। मिडिल लैटिट्यूड सोच के ये मत समझ लेना कि वहां सब ट्रॉपिकल क्यों लिख दिया है, क्लियरिटी, ठीक है। तो अब जैसे humid sub tropical, humid sub tropical, एक ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल क्या कह रहा है, dry in winter and hot in summer. Dry in winter and hot in summer मतलब क्या है कि विंटर्स क्या है, ड्राई है यहाँ पे, तो एक स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक रहने वाली है, ये एक मतलब एक ये स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक रहेगी। और दूसरा क्या कहा जा रहा है, no dry season and mild winter, ठीक है। तो मतलब नो ड्राई सीजन मतलब क्या है, एफ दर्शाता है, फाइन। तो जैसे अगर आप यहां देखेंगे तो आपको क्या है, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल में no dry season warm summer तो बता दिया है, मेडिटेरेनियन भी बता दिया, मराइन वेस्ट कोस्ट भी बता दिया है। पहली वाली कैटेगरी जो बोलोगे सर ये नहीं है, नहीं नहीं है, ये इसलिए लिखा जा रहा है कि कुछ रीजन्स ऐसे भी होते हैं जो खास करके इंडियन सब कॉन्टिनेंट और चाइना वहां पे आपको देखने को मिलेंगे, which is more और less similar to A W. A W क्या था, फिर से रिकॉल करो, ए मतलब क्या हो गया हमारा, देखो हमेशा कोड वर्ड में मैं इसलिए बोल रहा हूं ताकि आपको चीजें खुद भी विजुअलाइज कर लो। ए का मतलब क्या था आपका, ट्रॉपिकल, डब्ल्यू मतलब क्या है कि नो ड्राई विंटर, ठीक है, मतलब सॉरी ड्राई विंटर रहता है, डब्ल्यू यानी क्या होता है, स्मॉल डब्ल्यू है तो ड्राई विंटर होगा। ए डब्ल्यू जो है, अब ए डब्ल्यू आपको कहां देखने को मिलता है, रिकॉल करो, क्या ये मानसून है, नहीं, ये जो ड्राई विंटर की बात की जा रही है ना, ये क्या ये रेन फॉरेस्ट वाला रीजन है, नहीं, रेन फॉरेस्ट वाला भी नहीं है, ये तो वो रीजन था जो हमने देखा था यहां पे। यहां पे अगर जैसे देखोगे ये ये जो रीजन आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, तो ए डब्ल्यू ये वो रीजन था जिसमें क्या है, जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में भी नहीं आता है, ट्रॉपिकल मानसून में भी नहीं आता है, जो बोलीविया पराग्वे वाला मैंने बताया था जहां पे क्या है ड्राई और वेट स्पेल एक साथ चलते हैं, तो tropical dry and wet climate वाला रीजन हो गया। तो ट्रॉपिकल ड्राई और वेट वाला रीजन जो है ना, उसका भाई है, उसका भाई एक तरह से कौन सा रीजन, कौन सा क्लाइमेटिक रीजन उसका भाई है, ये वाला सी डब्ल्यू ए, मतलब ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल रीजन। तो यहां पे आपको क्या देखने को मिलेंगे, ड्राई विंटर्स देखने को मिलेंगे, हॉट समर्स देखने को मिलेंगे, जैसा कि हम कहां देखते थे, tropical dry and wet climate में देखते थे, जो मैंने आपको जब ग्रुप ए पढ़ाया था तब समझाया था। अब कनेक्ट कर लो बहुत ज्यादा जरूरी कनेक्ट करना। जिसको कनेक्ट नहीं हो रहा तो दो मिनट के लिए वीडियो बंद करो, दिमाग पे जोर लगाओ। जब हमने तीन ट्रॉपिकल क्लाइमेट्स को पढ़े थे तब मैंने बताया था ना तीसरा वाला कौन सा है, ड्राई एंड वेट समर आपको देखने को मिलेगा, summer and winter, dry and wet climate, tropical dry and wet climatic situation आपको देखने को मिलेगी। तो उसी के सिमिलर है एकदम, बस ये क्या है सब ट्रॉपिकल में चले गया है, ठीक है, ये सब ट्रॉपिकल में चले गया है, तो इसीलिए इसको नया ऐड किया है। बाकी आप जैसे देखोगे तो बाकी तीन क्लासिफिकेशन जो है तो बाकी तीन ये आपको तीन यहां मिल जाएंगे। क्लियर हुआ? चलो पढ़ना स्टार्ट करें एक एक से। तो अब अगर हम पढ़ते हैं सबसे पहले क्या, ये जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ किस तरह से पूरे के पूरे वार्म टेम्परेट रीजन को दर्शाया गया है। एक एक से समझाएंगे। टेम्परेट रीजन जो है तो वार्म टेम्परेट की सबसे अच्छी आ, मतलब खासियत क्या पता है, यहाँ पे एक्सट्रीम्स नहीं है टेम्परेचर के। एक्सट्रीम्स मतलब ना बहुत ज्यादा, जैसे आप ऊपर पोल में चले जाएंगे, आप डी में पढ़ेंगे ई में पढ़ेंगे तो वहां क्या है, ठंडा इतना ठंडा हड्डी जम जाए हमारी, ठीक है, और इधर इक्वेटर पर जाएंगे तो गर्मी है बहुत। तो ये जो वार्म टेम्परेट है इसकी स्पेशलिटी है कि सुहाना मौसम बड़ा लगता है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपको बहुत सुहाना मौसम देखने को मिलेगा, ठीक है। अब humid sub tropical climate, humid sub tropical climate C W A जिसकी मैं बात कर रहा हूं, जो भाई है किसका, ए डब्ल्यू का। तो humid sub tropical climate occurs poleward of Tropic of Cancer and Capricorn, mainly in North Indian plains and South China interior plains, ठीक है। तो ये आपको कहां देखने को मिलेंगे, नॉर्थ इंडियन प्लेन्स और साउथ, मतलब ये नॉर्थ इंडियन प्लेन्स और साउथ चाइना के ये इंटीरियर प्लेन्स जो है, ये ग्रीन ग्रीन कलर यहां देखने को मिलते हैं, जहां पे क्या है सी डब्ल्यू लिखा है, मतलब विंटर्स क्या होते हैं, ड्राई होते हैं, समर्स जो रहते हैं हॉट रहते हैं यहाँ पे, ठीक है। The climate is similar to A W climate except that the temperature in winter is warm, ठीक है। Temperature in winter is warm मतलब क्या है कि यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल जाता है कि जो ट्रॉपिकल एरिया है ए डब्ल्यू है, तो ए डब्ल्यू में आपको वेट एंड ड्राई climate देखने को मिलता है। तो वो विंटर्स में यहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा क्या रहता है, ज्यादा रहता है ए डब्ल्यू में, विंटर्स में टेम्परेचर वार्म रहता है। लेकिन सी डब्ल्यू जो है तो वहां पे विंटर्स ड्राई रहेंगे लेकिन एकदम चिलिंग रहेंगे। एग्जाम्पल दो, अच्छा तिब्बत की बात कर लो, जैसे तिब्बत जो है तो तिब्बत में विंटर्स जो है ड्राई है, लेकिन ड्राई होने के साथ साथ बहुत भयंकर भीषण क्या होते हैं, मतलब सर्दी भी बहुत ज्यादा होती है वहां पे, ठीक है। तो this climate, ये जो climate है कौन सा वाला, humid sub tropical climate C W A की बात की जा रही है, ठीक है। तो वो क्या होते हैं, the climate is similar to A W climate, A W climate की तरह ही है वो, जैसा ट्रॉपिकल रीजन में वेट एंड ड्राई climate होता है, except that the temperature in winter is warm, ठीक है। तो tropical wet and dry climate जो है तो वहां पे क्या होता है, विंटर्स में टेम्परेचर वार्म रहता है, और यहाँ पे विंटर्स में टेम्परेचर क्या हो जाता है, बहुत कोल्ड हो जाता है, चिलिंग कोल्ड हो जाता है, क्योंकि वो हाई लैटिट्यूड्स पे, मिड लैटिट्यूड्स पे है। क्लियर। अगला है मेडिटेरेनियन climate. फेवरेट, फेवरेट किस सेंस में, रहने के हिसाब से। ये जो क्लाइमेटिक सिचुएशन है ना, ये वर्ल्ड में सबसे अच्छा climate माना जाता है मेडिटेरेनियन climate. क्या लिखा है, तो सी एस लिखा है, मतलब summers are dry, summers are dry, ठीक है। अब समर ड्राई है तो सर फिर तो गर्मी लगेगी बहुत, लेकिन मिड लैटिट्यूड्स में है तो वहां पे क्या लैटिट्यूड के कारण समर उतने गर्म नहीं होते, बस सूखे होते हैं, बारिश नहीं होती। ड्राई मतलब यहाँ पे गर्म नहीं बोल रहे, वार्म नहीं कहा, ड्राई, सूखे होते हैं, ठीक है। तो वो वाला वार्म टेम्परेट रीजन जहां पे समर्स क्या रहते हैं, ड्राई रहते हैं। समर्स में बारिश नहीं हुई तो मतलब बारिश कब होगी, विंटर्स में होगी, ठीक है। अब कहानी समझो, देखो तो अच्छे से समझते चलना, मैं आपको बहुत स्लोली स्लोली समझा रहा हूं ताकि क्या हो, ताकि ये जो टॉपिक, इस टॉपिक से आप दूर ना भागो, इसको समझने की और कोशिश करो। Geography में यही तो मजा है, ठीक है। देखो क्या, as the name suggest Mediterranean climate occurs around Mediterranean Sea. Mediterranean Sea कहां है भाई? मेडिटेरेनियन सी की अगर पहचान करोगे आप तो ये रहा Mediterranean Sea, Africa, Asia, Europe का वो जो जंक्शन है मेडिटेरेनियन सी, और इस मेडिटेरेनियन सी के आजू बाजू ही ये Climate देखने को मिलता है, मेडिटेरेनियन Climate, इसीलिए उसका नाम क्या है पता है, मेडिटेरेनियन Climate है, ठीक है। सी, सी एस को जो हम कंप्यूटर साइंस नहीं, सी एस जो कह रहे हैं यहाँ पे, तो ये सी एस मेडिटेरेनियन Climate को दर्शाता है, ठीक है। मेडिटेरेनियन सी के अलोंग है, उसके लिए उसे क्या कहा जाता है, मेडिटेरेनियन Climate कहा जाता है। Along the west coast of continent in subtropical latitudes between 30 degree 40 degree latitudes, ठीक है। Example central California, central Chile, along the coast in south eastern and south western Australia. अब कहां कहां है तो ये समझ लो, और क्यों है फिर वो मैं समझा दूंगा आपको। तो ये कहां देखने को मिलता है आपको, मेडिटेरेनियन सी के आजू बाजू देखने को मिल रहा है, उसी पे से तो नाम निकल के आया। उसी के साथ साथ क्या है, सेंट्रल चिली ये हो गया, ठीक है, ये कैलिफोर्निया वगैरह वाला जो रीजन हो गया यहाँ हो गया, ये हो गया केप टाउन वाला जो साउथ अफ्रीका का वो रीजन है, साउथ अफ्रीका के वहां, ठीक है। और फिर ये ऑस्ट्रेलिया में भी आप जैसे देखोगे तो आपको वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में, साउथ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिल जाएगा। और एक चीज बताता हूं मैं, पता है मजे की बात, इन रीजन्स में प्रॉपर्टी बहुत महंगी होती है। हाँ, इन रीजन्स में प्रॉपर्टी बहुत महंगी होती है क्योंकि ये क्लाइमेटिक सिचुएशन जो बता रहा हूँ बहुत सूटेबल है। आपने देखा होगा अधिकतर क्या है, अक्षय कुमार कहाँ हॉलीडेज बनाने जा रहे हैं, केप टाउन साउथ अफ्रीका में उनका घर है वहां। तो कारण है क्योंकि यहाँ क्लाइमेटिक कंडीशंस बहुत अच्छी रहती है, ना गर्मी ना सर्दी, और बहुत प्लीजेंट फीजेबल। गर्मियों में ठंडा लगता है वहां पे, ठंड जो ठंड रहती है तो ठंड भी ऐसी बहुत ज्यादा चिलिंग नहीं होती है। और इनफैक्ट क्या होता है, विंटर रेनफॉल होती है यहाँ पे, which is good for citrus fruits. तो जैसे आप देखोगे ना यहाँ पे बहुत सारे अंजीर वंजीर ये वो दुनिया भर के दन तूफान के जो सिट्रस फ्रूट्स होते हैं, ऑरेंज वगैरह, वो इन रीजन्स में कल्टीवेट करवाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे विंटर रेनफॉल होती है और climatic condition is suitable for those citrus fruits, orange हो गया, ठीक है, ये सब कुछ समझ में आ रही है। कितनी सारी चीजें बता रहा हूं, नोट करते चलना है। ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा मेडिटेरेनियन Climate की क्लासिफिकेशन आपको बता रहे हैं। These areas come under the influence of subtropical high in summer, अच्छे से समझना, and westerlies, and westerly winds in winter, ठीक है। अब क्या हो रहा है, सबट्रॉपिकल हाई इन समर कहा जा रहा है। अब नॉर्मल सिचुएशन की हम बात करें, नॉर्मल सिचुएशन यहां से हमने इक्वेटर निकाल दिया, समझना। हाँ, नॉर्मल सिचुएशन की बात करें तो सब ट्रॉपिकल हाई कहां बनना चाहिए, जैसे ये यहां सब ट्रॉपिकल हाई बन गया, यहां पे सब ट्रॉपिकल हाई बना लिया आपने, क्लियर, ये सब ट्रॉपिकल हाई बना लिया आपने। अब समर्स है तो समर्स में प्रेशर बेल्ट शिफ्ट होता है ऊपर, प्रेशर बेल्ट शिफ्ट होता है तो ये आईटीसीजेड जो है ना, ये आईटीसीजेड क्या होता है, ऊपर की तरफ आएगा, तो आईटीसीजेड ऊपर आ गया, आईटीसीजेड ऊपर आ गया, समझ में आ रहा है ना, आईटीसीजेड ऊपर आ गया। तो अब क्या होगा, ये सब ट्रॉपिकल, मतलब ये जो सब ट्रॉपिकल बेल्ट था, ठीक है, ये सब ट्रॉपिकल बेल्ट और ऊपर जाएगा, ठीक है, ये सब ट्रॉपिकल बेल्ट और ऊपर जाएगा। तो आप क्या देख रहे हैं कि ये आप सब ट्रॉपिकल बेल्ट यहां हो गया, शिफ्ट हो गया, With the movement of sun. Summers के टाइम पे क्या है कि ये जो मेडिटेरेनियन रीजन रहते हैं, मेडिटेरेनियन रीजन में क्या होता है कि समर्स के टाइम में आप जैसे देखोगे तो प्रेशर बेल्ट शिफ्ट करते हैं ऊपर, तो प्रेशर बेल्ट शिफ्ट करने से हाई प्रेशर जो है वो कहां पे आ जाता है, इस मेडिटेरेनियन सी के ऊपर आ जाता है, ठीक है। अब इससे होता है क्या है, इससे ये होता है, देखो हाई प्रेशर यहाँ आ गया तो यहाँ पे क्या चल रही होती है, हवाएं चल रही होती है समर्स में, ठीक है, समर्स में हवाएं चल रही होती है। फिर विंटर्स की अगर हम बात करें तो जैसे नॉर्थ में अभी समर हो रहा था, साउथ में विंटर हो रहा होगा, तो अभी इस समय विंटर में क्या हो रहा होगा, प्रेशर बेल्ट पूरा शिफ्ट हुआ, आईटीसीजेड ऊपर आ गया है, ठीक है, आईटीसीजेड ऊपर आ गया यहाँ पे, ठीक। तो यहाँ पे अब क्या चल रही है, ईस्टर्लीज तो ये ऐसी चली रही है। विंटर्स में क्या हो रहा होगा, इधर समर है मतलब उल्टे में क्या होगा, उल्टे में विंटर्स होंगे, तो विंटर्स में ऐसी विंड्स चल रही होगी ये, ठीक है। ये विंड्स कौन सी हो गई, और रिकॉल करो ये विंड्स कौन सी हो गई हमारी, ये विंड्स हो गई ईस्टर्लीज, ठीक है, सॉरी वेस्टर्लीज, ईस्टर्लीज वेस्टर्लीज में कभी कभी मैं ही कंफ्यूज हो जाता हूँ, ठीक है। ये हमारी वेस्टर्लीज चल रही है। तो आपने क्या सीखा, देखो बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, कहीं नहीं मिलेगी, आई कैन प्रॉमिस यू ये कहीं नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि मैं आपको इतना समय दे रहा हूं उस चीज पे, तो समझने की कोशिश करना। क्या कहा जा रहा है कि मेडिटेरेनियन रीजन जो है वो समर्स में हाई प्रेशर को आ, मतलब ऑब्जर्व करता है। समर्स में हाई प्रेशर कैसे ऑब्जर्व करेगा मेडिटेरेनियन रीजन, क्योंकि समर्स में प्रेशर बेल्ट ऊपर चले जाएंगे, तो ये प्रेशर बेल्ट ऊपर जाने से हाई प्रेशर कहां आ गया, आप देख रहे हो हाई प्रेशर मेडिटेरेनियन, जो मेडिटेरेनियन Climate है वहां पे हाई प्रेशर आ गया समर्स में। अब हाई प्रेशर आ गया तो उससे क्या हुआ, ठीक है, हाई प्रेशर के आने से ये हुआ कि यहां पे लो प्रेशर से विंड्स चलना चालू हो जाती है, ठीक है, लो प्रेशर से विंड्स चलना चालू होती है, तो आपको यहां पे क्या है, कन्वर्जिंग विंड्स मिलेगी, हवाएं मॉडरेट करते रहेगी वो वहां के Climate को, ठीक है। और विंटर्स में क्या होता होगा, तो देखो अभी समर है तो बाद में क्या होगा, विंटर होगा, मतलब प्रेशर बेल्ट नीचे जाएंगे, ठीक है। तो नीचे जो मेडिटेरेनियन Climate है वहां तो ऑलरेडी विंटर्स है ही, ठीक है, समझ में आ रहा है, वहां ऑलरेडी विंटर्स है ही, तो अब विंटर्स में वहां पे विंटर्स में वेस्टर्लीज के इन्फ्लुएंस में आ जाएंगे वो। वेस्टर्लीज के इन्फ्लुएंस में आने से क्या होता है पता है, जो मैंने आपसे कहा कि मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ Climate जो है यहां पे क्या होता है, विंटर रेनफॉल होती है, which is good for citrus fruit. तो यहां पे ये वेस्टर्लीज जो चल रही होगी ना, ये वेस्टर्लीज के इन्फ्लुएंस में आते हैं विंटर में, उस कारण से यहां पे विंटर रेनफॉल होती है। कनेक्ट कर पा रहे हो, इस कारण से विंटर रेनफॉल होती है। इसको ठीक उल्टा कर दो अगर, जब जैसे जब क्या होगा कि साउथ में समर्स होंगे, ठीक है, साउथ में समर्स होंगे तो यहां हाई प्रेशर आ गया, यहां हाई प्रेशर आ गया, आईटीसीजेड इधर आ, नीचे आ जाएगा और आईटीसीजेड नीचे आ जाएगा, ठीक है। अब जो आ, आई, ये पूरा बेल्ट जो है प्रेशर बेल्ट नीचे शिफ्ट कर गए, तो अब यहां क्या चल रही होगी, इस तरह से ईस्टर्लीज चल रही होगी, समझ में आ रहा है। अब यहां ईस्टर्ली चल रही होगी, मतलब अभी यहां विंटर है, यहां विंटर है तो इस कारण से क्या होता है, यहां बारिश होती है यूरोप में, यूरोप में बारिश होती है जब हमारे विंटर्स होते हैं नदर्न हेमिस्फीयर में, और वो उसी बारिश के कारण हमारे यहाँ क्या आता है, गोल गोल चक्री चक्री करते कौन आता है, टेम्परेट साइक्लोन आते हैं, मतलब यहाँ टेम्परेट साइक्लोन जो आते हैं तो उसके उस कारण से वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज आती है, हमारे यहाँ बारिश होती है। कनेक्ट कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो ये बताओ। और यही geography पढ़ने का ऑब्जेक्टिव है, अगर आप कनेक्ट नहीं कर पा रहे तो geography पढ़ना छोड़ दो, 11th में ले लिया है वापस जाओ और सब्जेक्ट बदल लो अपना, ठीक है। तो कनेक्टिविटी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इस कारण से आप क्या देख रहे हो कि इस कारण से Climate जो आपस में कैसे जुड़े हुए रहते हैं, इस Climate की कैरेक्टरिस्टिक अगर ऐसी है तो क्यों है, ठीक, ये हो गया। चलो और आगे बढ़ते हैं।
उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा आपको, ठीक है। तो these areas come under the influence of subtropical high in summer and westerly winds in winter, hence the climate is characterized by hot dry summer and mild rainy winter, ठीक है। हॉट ड्राई समर रहता है, सूखा समर है, ठीक है। क्या लिखा है, एस मतलब summer is dry, dry summer रहता है क्योंकि वो हाई प्रेशर रीजन में आ जाता है, तो हाई प्रेशर विंड सबसीड कर रही है तो कहां से रेनफॉल होगी बताओ, समझ में आ रहा है ना। और माइल्ड रेनी विंटर क्यों, क्योंकि वो जो वेस्टर्लीज के इन्फ्लुएंस में आता है तो वो बारिश करवा देती है। Fine. Monthly average temperature in summer is around 25 degree Celsius and in winter below 10 degree Celsius, ठीक है। तो हमारी जो, जो टेम्परेचर के हिसाब से क्लासिफिकेशन था तो उसमें हमने आप बता दिया था कि दस डिग-, तीन डिग्री सेल्सियस से 18 के बीच में टेम्परेचर रहना चाहिए। तो मंथली अगर जैसे आप देखोगे एवरेज टेम्परेचर देखोगे तो समर्स में 25 degree Celsius which is not so high, India से कंपेयर करोगे तो भुन जाएंगे यहाँ तो हम, ठीक है। और फिर उसके बाद में विंटर्स में भी क्या है, एंड, एंड विंटर्स बिलो 10, तो 3 से 10 के बीच में रहता है, बढ़िया अच्छा चिलिंग विंटर्स रहते हैं, ठीक है। लोग अलाव अलाव जला के ताप रहे होते हैं घर में। फिर क्या थी, annual precipitation range between 35 to 90 centimetre, खूब बारिश भी नहीं है कि भयंकर बारिश हो रही है, कीचड़ कीचड़ हो रहा है सब जगह, बारिश भी ज्यादा नहीं है, इसीलिए मैंने कहा कि ये मोस्ट लिवेबल Climate कहा जाता है, ठीक है। और इसीलिए यूरोपियन कंट्री जो है तो वो ऐसे हमेशा मूवी वगैरह में, फोटो में, वीडियोज में सुंदर क्यों दिखती है, क्योंकि वहां पे इस तरह का Climate है, खास करके जो कंट्रीज मेडिटेरेनियन सी के आसपास है, ठीक है। चलो और आगे बढ़ते हैं। अब देखो अब क्या है, हो गया सब ट्रॉपिकल, मतलब मेडिटेरेनियन खत्म। मुझे तो इतना पसंद आ रहा था, मैं और पढ़ना चाह रहा था। मेडिटेरेनियन खत्म होता है, अब आता है सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल Climate, ठीक है, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल Climate. तो हमने जो अभी पहले पढ़ा ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल Climate, कौन सा वाला, ये वाला। तो ये क्या है, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल में इसमें ड्राई विंटर्स की बात की गई है, which is more similar to A W, tropical dry and wet, उसके बराबर, उसके सिमिलर था। अब यहाँ पे क्या की जा रही है, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल की जो बात की जा रही है, तो एफ, एफ का मतलब क्या है कि नो ड्राई सीजन, मतलब यहाँ पे विंटर्स भी ड्राई नहीं रहते, ऐसा रीजन जो है। तो humid sub tropical climate lies on the eastern part of the continent in sub tropical latitudes. Eastern part of the continent in sub tropical latitudes, eastern part, eastern part किधर गया, ये रहा, ठीक है। तो eastern part of the sub tropical latitudes, हाँ, eastern part of the sub tropical latitudes, ये ईस्टर्न पार्ट हो गया, ये ईस्टर्न पार्ट हो गया, ये ईस्टर्न पार्ट हो गया, ठीक है। वेस्टर्न पार्ट में तो हमने बता दिया मेडिटेरेनियन है, समझ में आ रहा है ना। देखो सी वार्म टेम्परेट को ही पढ़ना सबसे ज्यादा जरूरी है, क्यों? क्योंकि ए और बी जो है, ए और बी तो मैंने आपको समझा दिया, सारे ही जरूरी, लेकिन सी में कंफ्यूजन बहुत होता है, ठीक है, क्योंकि उसमें चार कैटेगरी कर दी है और अलग अलग चीजें बताई जाती है, ईस्टर्न वेस्टर्न, उसमें आदमी कंफ्यूज हो जाता है। मैं कारण के साथ बताते चल रहा हूं, कनेक्ट करते चलना मेरे साथ बस, ठीक है। तो ईस्टर्न पार्ट में आपको क्या देखने को मिल रहा है, ईस्टर्न पार्ट में आपको देखने को मिल रहा है ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल। ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल में भी नो ड्राई सीजन वाला, मतलब सी एफ और एबीसी जो लिखा रहेगा ना बाद में, उस पर उतना ध्यान मत देना, वो सिर्फ इंटेंसिटी को दर्शाता है। जैसे ये मैं आप देखोगे ना, आप ये मैं आपसे आपको और क्लियरिटी मिल जाएगी कि ये, अ, C W A B C, C F A B C, तो सी एफ ए बी सी मतलब क्या है कि जहां डार्क होते जा रहा है कलर, तो मतलब वहां पे वो क्लाइमेटिक कंडीशन इंटेंस हो रही है, तो वो इंटेंसिटी को दर्शाता है, ठीक है, वो सिर्फ इंटेंसिटी को दर्शाता है, ठीक है, इंटेंसिटी को दर्शाता है, इंटेंसिटी को दर्शाता है। किधर गया, हम्म।
तो ये समझ में आया यहाँ पे कहां पाया जाता है? Humid subtropical climate lies on the eastern part of the continent in subtropical latitudes. In this region the air masses are generally unstable and cause rainfall throughout the year. Air masses are unstable and cause rainfall throughout the year. How is this possible? ऐसा कैसे हो सकता है इस क्लाइमेटिक कंडीशन में? समझो जरा क्या है। अब आपको फिर से एक बार क्या करना पड़ेगा, मेरे साथ चीजों को विजुअलाइज करना पड़ेगा। ये इक्वेटर बनाते हैं हम, ठीक है, ये इक्वेटर बन गया हमारा। अब इक्वेटर के बाद में क्या कहा जा रहा है कि eastern margin of the sub tropical, sub tropical मतलब ट्रॉपिकल तो ये हो गया, ट्रॉपिकल पे यहाँ पे क्या चलेंगे, वार्म करंट, समुद्र को भी जोड़ते चलना, हवाएं जो है यहाँ पे वार्म करंट चलाएगी। देखो एक प्रॉब्लम बस ये जा सकती है शायद बहुत सारे स्टूडेंट्स को कि आपने अभी ओशियन करंट वगैरह पढ़े नहीं तो आपको वो थोड़ा समझ ना आ रहा हो, ठीक है। और जिन्होंने ओशियन करंट पढ़े तो सोने पे सुहागा, आपको अच्छे से और समझ में आएगा। खैर इतना तो आपको पता ही है ना कि ओशियन के अंदर पानी मूव करता है, ओशियन करंट्स, तो वो इक्वेटर पे तो वार्म चलेंगे। अब वो मुड़ेंगे यहाँ पे, मुड़ने के बाद में क्या, पानी ऊपर वार्म था तो नीचे भी वार्म ही लेके आएंगे, वार्म करंट ही लेके आ रहे हैं, समझ में आ रहा है ना, वार्म करंट ही लेके आ रहे हैं। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ नीचे जाते जाते क्या हो जाता है, कोल्ड है, क्यों? क्योंकि लोअर लैटिट्यूड्स में पानी कोल्ड रहता है। Same applies in the northern hemisphere also, warm चल रहा है, ऊपर भी क्या जाएगा, वार्म ही जाएगा। यहां पानी क्या है लेकिन ठंडा है, ठीक। तो यहां पे ठंडा गर्म ठंडा गर्म जब होता है ना तो उससे क्या बनेगा, फॉग बनेगा। ये तो आप सीख गए पिछले वीडियो में। लेकिन उसके अलावा भी क्या होता है, ठंडा गर्म जब होता है तो यहां पे एयर मासेस अनस्टेबल होती है। क्या बनते होंगे यहाँ, वार्म एयर मास और कोल्ड एयर मास मिल रही है, क्या बन रहा है बताओ, खुद ही बताओ। फ्रंट्स बन रहे होंगे, तो यहाँ पे फ्रंटोजेनेसिस चलती रहती है, इस कारण से अनस्टेबल रहता है। ये जो हम पढ़ रहे हैं सी एफ ए या फिर सी एफ जो पढ़ रहे हैं, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट जो पढ़ रहे हैं हम उसे कनेक्ट कर पा रहे हो। ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट जो है वो क्या रहता है, अनस्टेबल रहता है, और इसी कारण से फ्रंट्स बनते हैं। फ्रंट्स बनेंगे तो क्या आएगी, साइक्लोन्स। अब आप अपने आप को ऐसा फील करोगे कि सर मुझे परम ज्ञान की प्राप्ति हो गई है, मैं पूरे क्लाइमेटिक फिनोमिनास को समझ पा रहा हूं, क्योंकि यही ऑब्जेक्टिव है जो आपने यूनिट पढ़ा ना क्लाइमेट, और उसमें उसमें लास्ट में जो chapter लगाया गया है तो उसका ऑब्जेक्टिव ये है कि आप सारे फिनोमिनास को जोड़ पाओ, ठीक है। तो दे ये समझना, in this region the air mass are generally unstable and cause rainfall throughout the year. They occur in eastern United States of America, southern and eastern China, southern Japan, northeastern Argentina, south coast Africa and eastern coast of Australia. अब आप बोलोगे सर इतना याद करना पड़ेगा क्या नाम? मैं बोलूंगा नाम भी मत याद करो। क्यों नाम याद मत करो, आप तो सिर्फ देख लो कि कौन सब ट्रॉपिकल में ईस्टर्न साइड, ये पूरा आपको पता है सब ट्रॉपिकल रीजन ये है। सब ट्रॉपिकल का ईस्टर्न मार्जिन कौन सा हो गया, सब ट्रॉपिकल का ईस्टर्न मार्जिन यहाँ पे देखोगे तो यूएसए है, इधर सब ट्रॉपिकल का ईस्टर्न अर्जेंटीना है, इधर सब ट्रॉपिकल का ईस्टर्न तो ये सदर्न अफ्रीकन नेशंस हो जाएंगे, इधर सब ट्रॉपिकल का ईस्टर्न तो चाइना जापान हो जाएगा, ठीक है। तो उस तरह से आप तो सिर्फ ध्यान रखो कि सब ट्रॉपिकल ईस्टर्न मार्जिन पे आपको सी एफ मतलब नो ड्राई सीजन वाला क्लाइमेटिक कंडीशन देखने को मिल रही है, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल देखने को मिल रहा है, ठीक है, ऐसे कनेक्ट करना। तो due to marine influence the temperature is moderate and in winter it is warmer than For its latitude. एक चीज ये भी समझ लेना, मराइन इन्फ्लुएंस क्या है कि अब ये यहाँ पे जो climate होने वाला है इन रीजन्स में जो आ, नहीं नहीं वही मैं सोच रहा था कहाँ पढ़ा दिया हमने, चलो अब यहाँ पे ये वाला पॉइंट था हमारा, the annual average of precipitation, यहां तक क्लियर हुआ। The annual average of precipitation vary from 75 to 150 centimetre. अब क्योंकि फ्रंटोजेनेसिस होता रहता है तो उस कारण से जो एनुअल एवरेज प्रेसिपिटेशन है वो वेरी करता है 75 टू 150 सेंटीमीटर पे। Fine, thunderstorm in summer and frontal precipitation in winter are common. तो फ्रंटल प्रेसिपिटेशन होते ही फ्रंट बनेगा ही बनेगा, थंडरस्टॉर्म जो है वो यहाँ पे कॉमन रहता है। Mean monthly temperature in summer is around 27 degree Celsius and in winter it varies from 5 degree Celsius to 12 degree Celsius. The daily range of temperature is small. Daily range of temperature में उतना आपको ज्यादा वेरिएशन देखने को मिलेगा और ये मीन टेम्परेचर बताया, ये फैक्ट्स हैं। कंसेप्ट समझ में आया नहीं आया बताओ, ठीक है। तो इस तरह से हमने क्या देख लिया, इस तरह से हमने देख लिया कि वार्म टेम्परेट रीजन में एक सब ट्रॉपिकल क्लाइमेटिक कंडीशन एक ऐसी भी होती है जो नो ड्राई सीजन वाली होती है, सी एफ दर्शाता है। देखो इसमें और इसमें अगर कंफ्यूजन है तो एक बार फिर क्लियर कर दे रहा हूं, ये सिर्फ और सिर्फ आपको क्या है इंडियन सब कॉन्टिनेंट और चाइना के आसपास वहां देखने को मिलता है थोड़ा सा, ठीक है। इस कारण से क्या है उसको मतलब कैरेक्टराइज किया गया है ऐसा, ठीक है, कि ये आपको क्या है ए डब्ल्यू climate के सिमिलर है, एक्सेप्ट कि वहां पे विंटर जो रहते हैं वो चिलिंग रहते हैं, ठीक। ये पॉइंट क्लियर हुआ। ये पॉइंट क्लियर होने के बाद मेडिटेरेनियन हुआ, मेडिटेरेनियन के बाद में सब ट्रॉपिकल climate क्लियर हुआ, जो हम नो ड्राई सीजन की बात करें, सी एफ की बात कर रहे हैं। अब सी एफ के बाद में क्या है, लास्ट जो है वो है marine west marine west coast climate. अगर इसको आप थोड़ा पीछे देखोगे ना तो एक बार थोड़ा सा और रिकैप करते हैं। जैसे यहाँ पे नो ड्राई सीजन रहता है, वार्म समर रहते हैं, सी एफ जो अभी हमने पढ़ा, ठीक है, वार्म समर्स रहते हैं। यहाँ पे ड्राई हॉट समर रहता है, सी एस मेडिटेरेनियन में ड्राई हॉट समर रहता है, लेकिन उतने हॉट नहीं रहते, क्यों? क्योंकि लैटिट्यूड हाई है तो मेडिटेरेनियन प्रेजेंट रहता है, ऐसा नहीं है कि मेडिटेरेनियन खराब है। फिर मराइन वेस्ट कोस्ट जो है तो C F B, C F B जो है ना, तो ये क्या है, जैसे अगर आप देखोगे तो it is very much similar to C F, ठीक है। सी एफ मतलब क्या है, जो हमने क्या पढ़ा, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल पढ़ा, शब्द भी वही है सी एफ सी एफ, लेकिन इसे बी कहा जा रहा है। बी क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि यहां पे इंटेंसिटी ज्यादा हो जाती है। किस चीज की? जैसे no dry season, no dry season, लेकिन वार्म समर जो है तो वार्म एंड कूलर समर्स मिलेंगे आपको, ठीक है। यहां पे इंटेंसिटी जो है climate की वो चेंज हो जाती है। इसको मराइन वेस्ट कोस्ट भी कहा जाता है, और मराइन वेस्ट कोस्ट कहा जाने के साथ साथ it is very much similar to the Mediterranean climate. Mediterranean climate से कैसे सिमिलर है, चलो सारी चीजें आपको क्लियर कर देते हैं। Marine west coast climate is located poleward from the Mediterranean climate on the west coast of the continents. Poleward from the Mediterranean climate, poleward from the Mediterranean climate. तो मेडिटेरेनियन climate कहां था? दो मिनट के पहले मेडिटेरेनियन को समझो। मेडिटेरेनियन आपने देख लिया वेस्टर्न वेस्टर्न साइड पे, ये वेस्टर्न, ये वेस्टर्न, ये वेस्टर्न, ये वेस्टर्न, ठीक है। It is poleward from the Mediterranean climate, मतलब मेडिटेरेनियन climate के पोलवर्ड इधर चले जाए, ठीक है, इधर चले जाइए, ठीक है, इधर चले, मतलब सॉरी पोल इधर जाएगा, इसका पोल इधर आएगा ना, तो पोलवर्ड इधर चले गए, इसमें आप इधर तो कहीं जाओगे नीचे, ठीक है, इधर मतलब ये और साउथ में आप देख लो कि साउथ ऑस्ट्रेलिया में, तो आपको इन रीजन्स पे देखने को मिलता है। देखें, चलो देखते हैं।
आया समझ में? तो आप ये पोलवर्ड मेडिटेरेनियन के ऊपर चले गए, यहाँ पे यहाँ पे जो कैलिफोर्निया वाला रीजन था इसके ऊपर चले गए आप, कनाडा के थोड़ा और ऊपर चले गए, सॉरी, ठीक है। फिर यहाँ पे जैसे देख रहे हो तो क्या है कि यहाँ पे मेडिटेरेनियन था तो उसके पोलवर्ड आ जाओ तो साउथ में जाओगे, साउथ चिली वगैरह में। अगर सेंट्रल चिली मेडिटेरेनियन है तो साउथ में आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको मराइन वेस्ट कोस्ट Climate देखने को मिलेगा, ठीक है, मराइन वेस्ट कोस्ट Climate देखने को मिलेगा। देख लो ये पोलवर्ड जा रहे हैं न्यूजीलैंड वगैरह में उस तरह का Climate. तो ये मेडिटेरेनियन का छोटा भाई बहन जैसे कंसीडर करना चाहो वैसे कंसीडर कर लेना, ये उसी के सिमिलर है, मेडिटेरेनियन के ही सिमिलर है। The main areas are north western Europe, ठीक है, west coast of North America, west coast of North America ऊपर मेडिटेरेनियन के ऊपर चले गए, नॉर्थ ऑफ कैलिफोर्निया, नॉर्थ चले गए कैलिफोर्निया के, southern Chile, south eastern Australia, New Zealand. अब आप एक चीज बताओ, क्या आपको रटना पड़ रहा है ये? नहीं, क्यों? क्योंकि आप कॉन्टिनेंट के पर्सपेक्टिव से जब याद करो तो आप समझते जा रहे हो, आपको रटना नहीं पड़ रहा है, ठीक है। समझते चलना कि मेडिटेरेनियन Climate के पोलवर्ड शिफ्ट होते हैं, वो पोलवर्ड्स क्यों शिफ्ट होते हैं वो भी और क्लियर कर दूंगा मैं। तो due to marine influence the temperature is moderate in winter, it is warmer than for its latitude, ठीक है। अब क्या होता है मराइन इन्फ्लुएंस के कारण जैसे आप देखोगे तो टेम्परेचर विंटर्स में मॉडरेट रहता है। अब इसका सबसे अच्छा एग्जांपल मैं आपको इधर से समझाता हूं, क्या हो रहा है ना, मराइन इन्फ्लुएंस मतलब क्या है कि जिसमें मैंने आपको बताया कि पानी जो है, तो पानी क्या है, ये जैसे हम्म, किधर गया इक्वेटर, ये रहा इक्वेटर जैसे हमारे यहाँ, ठीक है। वार्म करंट, वार्म करंट गया, ये कोल्ड हो जाता है, ये कोल्ड करंट यहाँ पे फिर क्या होता है ऐसे कोल्ड करंट जा रहा है यहाँ पे। अब ये कोल्ड करंट जो आ रहा है तो ये है तो कोल्ड, लेकिन यहाँ जो पानी है ओशन है उससे रिलेटिवली क्या है, वार्म है। उससे रिलेटिवली वार्म कैसे है, क्योंकि ये यहाँ से जो वार्म वाटर लेके आ रहा है ना, यहाँ से जो वार्म वाटर लेके आ रहा है तो वो वार्म वाटर जब क्या करता है इधर पेनिट्रेट करता है, समझ रहे हो ना अच्छे से। ये जो वार्म ओशन करंट है जब इधर पेनिट्रेट करेंगे तो उससे क्या होगा कि यहाँ के टेम्परेचर को वो इन्फ्लुएंस करेंगे। तो इसलिए कहा जा रहा है due to the marine influence the climate is influence. तो विंटर्स जो होते हैं वो विंटर्स क्या होते हैं, बहुत यहाँ पे भयंकर भीषण ठंडे होने वाले विंटर्स। क्यों, मैंने बताया ना क्या हो गया, सी एफ बी हो गया, तो Climate एक्सट्रीम होता जाएगा धीरे धीरे, लैटिट्यूड्स भी बढ़ रहे हैं तो विंटर्स एक्सट्रीम होंगे। लेकिन यहां जो Climate मिलेगा आपको वेस्ट कोस्ट मराइन Climate जो मिलेगा आपको ये, ठीक है, तो मराइन वेस्ट कोस्ट Climate जो आपको मिलेगा तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक ही यही है कि यहां पे क्या होता है कि मराइन इन्फ्लुएंस के कारण वेस्टर्न साइड पे जो Climate होता है तो Climate इन्फ्लुएंस हो जाता है। एक अच्छा एग्जांपल देता हूं मैं आपको, जैसे आप देखेंगे ना तो ये नॉर्वे स्वीडन वगैरह जो है तो यहां पे पोर्ट्स जो रहेंगे वो विंटर्स के टाइम पे पोर्ट सी पोर्ट बंद हो जाना चाहिए। क्यों बंद हो जाना चाहिए? बर्फ जम जाएगी पूरे समुद्र में यहाँ, लेकिन वो बंद नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? अब बोलोगे सर बर्फ तोड़ देते हैं जाके, नहीं, ये जो वार्म करंट जाता है मराइन इन्फ्लुएंस के कारण क्या है कि वो जो ठंडा पानी वो बर्फ में कन्वर्ट नहीं होता है, उल्टा जो एरिया है ओशियन जो है तो वो ऑपरेशनलाइज्ड रहता है, ठीक है। तो इस तरह से Climate को, इकोनॉमी को, हर चीज को इन्फ्लुएंस किया जाता है और हर चीज आपस में जुड़ी हुई है यहाँ पे। क्लियर हुआ? ठीक, तो ये वाला पॉइंट है, due to marine influence the temperature is moderate and in winter it is warmer than for its latitude. तो उस लैटिट्यूड पे जो नॉर्मली टेम्परेचर रहना चाहिए उससे ज्यादा विंटर में आपको क्या देखने को मिलता है, वार्मर रीजन देखने को मिलता है। विंटर्स भी वार्म रहते हैं अगर उसी लैटिट्यूड पे दूसरे रीजन्स को कंपेयर करोगे। अगर फॉर एग्जांपल जैसे हम बताएं आपको, फॉर एग्जांपल आप आ जाओ ईस्टर्न साइड पे, ईस्टर्न साइड पे इसी लैटिट्यूड पे आ जाओगे तो यहाँ ठंडा रहता है, ठीक है। ईस्टर्न साइड पे कनाडा की इधर आ जाओगे तो यहाँ ठंडा रहता है, ठीक। तो वेस्ट कोस्ट जो है, जो मेडिटेरेनियन Climate के ऊपर वाला जो रीजन है, ठीक है, तो वो इस तरह से क्या है अपने आप में डिस्टिंक्टिव है। मराइन वेस्ट कोस्ट Climate की आपको मैं कैरेक्टरिस्टिक बताते चल रहा हूं। अब फैक्ट्स आ गए। The mean temperature in summer month ranges from 15 degree Celsius to 20 degree Celsius and in winter 4 degree Celsius to 10 degree Celsius, ठीक है। The annual and daily range of temperature are small, precipitation occurs throughout the year. Annual और डेली रेंज जो टेम्परेचर की उतनी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलता नहीं मिलता है, मॉडरेशन चलता रहता है। प्रेसिपिटेशन जो है तो occurs throughout the year. और यहां पे भी फिर वही है कि जैसे मैंने आपको बताया था कोल्ड और वार्म एयर मासेस जब मिलती है तो प्रेसिपिटेशन बूंदाबांदी होती रहती है। Precipitation varies greatly from 50 to 250 centimetre annually. So this was all about marine west coast climate. अब देखो इस पे हमने ज्यादा टाइम लिया आपका, मानते हैं हम, लेकिन आप मुझे बताना कि सारी चीजें अब एकदम क्रिस्टल क्लियर है ना, अब कॉन्फिडेंट आ रहा है कि अब आपको रटना नहीं पड़ेगा। अब आप क्या कर सकते हो, गेस वर्क कर सकते हो। अब आप अपनी बुद्धि से रिवीजन के बाद में क्या कर सकते हो, जो खास करके कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं, आपको बहुत आसानी से गेस करने में, चीजों को आपको एलिमिनेट करने में, गेस करने में बहुत आसानी मिलेगी। क्यों? क्योंकि आपने कंसेप्ट पढ़ लिया है, रटा नहीं है। समय लगा लेकिन हमने परफेक्टली कर लिया उसे, हुआ नहीं हुआ बता देना कमेंट सेक्शन में। अब हम पढ़ेंगे ग्रुप डी, ठीक है, ग्रुप ई और ग्रुप एच पढ़ेंगे, ठीक है। इसी तरह से सिस्टमेटिकली एक एक करके कंप्लीट करते चलते हैं। Magnet Brains पे क्लास ट्वेल्थ से, मतलब सॉरी किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक, मैं ही बोला गया, किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ सिस्टमेटिकली अवेलेबल है। आप घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में नए टॉपिक के साथ में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.